नमस्कार, आप देख रहे हैं महुआ खबर और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। बिहार झारखंड के इस खास बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्या कुछ रहा खास बिहार और झारखंड में, देखिए हमारे इस खास बुलेटिन में।
एनडीए से नाराजगी छोड़ JP Nadda से मिलने पहुंचे पशुपति पारस। इस दौरान उनके भतीजे प्रिंस राज भी रहे मौजूद। पशुपति पारस से मुलाकात के बाद BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने जारी की तस्वीर, लिखा आने वाले चुनाव में भी हमारा गठबंधन मजबूती से बना रहेगा। परिवारवाद के हवाले से सम्राट चौधरी ने साधा लालू पर निशाना, पूछा बाकी बच्चों को राजनीति में कब लाएंगे। बिहार में चुनाव आयोग की बड़ी कार्रवाई, दो जिलों के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक को हटाने का आदेश, चुनावी कार्यों से दूर रहेंगे अधिकारी। शाहनवाज हुसैन ने दिया बड़ा बयान, कहा मैं हूं पार्टी का कार्यकर्ता, शीर्ष नेतृत्व तय करेगा मेरा भविष्य। नाराजगी छोड़ JP Nadda से मिले पशुपति पारस। नड्डा ने जारी की पशुपति से मुलाकात की तस्वीर। सम्राट चौधरी का परिवारवाद और लालू पर निशाना। लोकसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग ने चलाया हंटर। शाहनवाज का बयान, कहा नेतृत्व तय करेगा मेरा भविष्य। बिहार में कांग्रेस पार्टी ने उतारे तीन उम्मीदवार। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के बाद आरएलजेपी प्रमुख पशुपति पारस ने BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda से मुलाकात की। इस दौरान उनके भतीजे प्रिंस राज भी मौजूद रहे। बताया जा रहा है कि एनडीए से उनकी नाराजगी दूर हो गई है। इस मुलाकात के बाद सियासी गलियारों में चर्चा का दौर शुरू हो गया है। BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने पशुपति पारस से मुलाकात की तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी की। तस्वीर के साथ उन्होंने लिखा कि एनडीए में हमारे सहयोगी एवं रालोजपा के प्रमुख पशुपति पारस जी से नई दिल्ली में आवास पर मुलाकात की। एनडीए सदस्य के नाते पशुपति जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लगातार अच्छे कार्य किए। आने वाले चुनाव में भी हमारे गठबंधन मजबूती से बना रहेगा और उनकी पार्टी बिहार में एनडीए के सभी 40 उम्मीदवारों का पूर्ण समर्थन करेगी। साथ ही उनकी जीत सुनिश्चित करने में हर संभव सहयोग देगी। बिहार में कांग्रेस ने तीन सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा की है, जहां कटिहार से तारिक अनवर, भागलपुर से अजीत शर्मा और किशनगंज से मोहम्मद जावेद को टिकट दिया गया है। मंगलवार को आधिकारिक रूप से इसकी घोषणा कर दी गई। बता दें, महागठबंधन के तहत कांग्रेस बिहार में 40 में से 9 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार में बड़ी कार्रवाई की है। चुनाव आयोग ने नवादा और भोजपुर के जिलाधिकारी और एसपी को तत्काल प्रभाव से हटाने का आदेश दिया है। मौजूदा समय में भोजपुर डीएम राजकुमार और नवादा डीएम आशुतोष वर्मा है। भोजपुर के एसपी प्रमोद कुमार यादव और नवादा के एसपी अम्बरीश राहुल हैं। अब इन चारों पर बड़ी कार्रवाई करते हुए उन्हें अपने पद से हटा दिया गया है।
बिहार में सारण लोकसभा सीट से लालू यादव ने अपनी बेटी रोहिणी आचार्य को चुनावी मैदान में उतारा है। इस पर बीजेपी की ओर से डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने कहा कि बिहार में बेटियों का सम्मान नहीं है और जो दूसरे देश में बहू बनकर गई है उसे उम्मीदवार बनाया जा रहा है। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने लालू पर तंज कसा है। रोहिणी आचार्य के चुनाव प्रचार करने पर सम्राट चौधरी ने परिवारवाद का हवाला देते हुए लालू से पूछा कि हम लोग चिंतित हैं कि लालू जी दो बेटियों को उतार दिए हैं और लेकिन पांच बहनें और बची हुई हैं, उनको कब उतारेंगे ये भी बता दीजिए। शाहनवाज हुसैन ने एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार के लोकसभा चुनाव में बीजेपी 40 की 40 सीटें जीतेगी। वहीं खुद के भविष्य पर पूछे गए सवाल पर कहा कि मैं बीजेपी का कार्यकर्ता था और रहूंगा। मुझे बीजेपी ने जितना दिया है उतना किसी ने नहीं दिया। मेरा भविष्य शीर्ष नेतृत्व तय करेगा। लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां अब अपने चरम पर हैं। सभी पार्टियों ने अपने स्तर पर चुनावी प्रचार शुरू कर दिया है। इस बीच अब जेडीयू ने इलेक्शन कैंपेन सॉन्ग लॉन्च किया है जो कि पांच मिनट का है। इसकी खास बात यह है कि इसे बिहार के बच्चों ने ही बनाया है। इस गाने में रोजगार देने और नीतीश सरकार की उपलब्धियां गिनवाने पर फोकस है। अजय निषाद ने बीजेपी का दामन छोड़ कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने उन्हें कांग्रेस की सदस्यता दिलाई। इस मौके पर बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष अखिलेश सिंह भी मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगर आला कमान का आदेश हुआ तो जनता की अदालत में जाऊंगा। समस्तीपुर में पेट्रोल पंप पर हुई लूट का पुलिस ने खुलासा करते हुए दो लाइनर को गिरफ्तार किया। उनके पास से पचपन हजार रुपए नगद भी बरामद किए गए हैं। साथ ही घटना में प्रयुक्त बाइक और एक मोबाइल को भी बरामद किया गया है। नालंदा जिले में बिहार शरीफ के मघड़ा गांव स्थित शीतला मंदिर में आज शीतला अष्टमी पर मंगलवार को सुबह से ही पूजा अर्चना करने के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। शीतला अष्टमी का त्योहार होली से ठीक आठ दिन बाद आता है। पूरा क्षेत्र श्रद्धालुओं से गुलजार दिखाई दिया। ऐसी मान्यता है कि शीतला माता मंदिर के पास बने शीतल कुंड तालाब में स्नान कर मंदिर में पूजा अर्चना करने से चेचक जैसे रोगों से निजात मिल जाती है। सीतामढ़ी लोकसभा क्षेत्र से राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में जेडीयू के उम्मीदवार देवेश चंद्र ठाकुर की उपस्थिति में बीजेपी जिला अध्यक्ष मनीष कुमार गुप्ता की अध्यक्षता में द्वारिका पैलेस में बैठक आयोजित की गई। सीतामढ़ी लोकसभा क्षेत्र से जेडीयू उम्मीदवार देवेश चंद्र ठाकुर ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार के विकास पुरुष नीतीश कुमार केंद्र में शक्तिशाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुझ पर विश्वास किया है।
आप सभी मतदाता कार्यकर्ता, सभी सहयोगी दलों के नेता के आशीर्वाद से देश में 400 पार का लक्ष्य पूर्ण होगा और सीतामढ़ी लोकसभा में 4 लाख से अधिक वोटों से जीत दर्ज होगी। कांग्रेस प्रदेश कमेटी के दिशा निर्देश पर गुमला जिला कांग्रेस कमेटी ने करोड़ों रुपए का भुगतान करने और पार्टी के खाते को फ्रीज करने की बात को लेकर केंद्र सरकार के विरुद्ध नारेबाजी करते हुए मशाल जुलूस निकाला। कहा गया था कि कई नेता इस जुलूस का हिस्सा बनेंगे, लेकिन जब यह कार्यक्रम आयोजित किया गया तो मात्र 7 से 8 कांग्रेसी नेताओं ने पूर्व घोषित कार्यक्रम के तहत आज मशाल जुलूस कार्यक्रम में भाग लिया। प्रमोद कुमार ने दो तीन मामले को लेकर प्रेस वार्ता की। उन्होंने बताया कि बड़ी घटना को अंजाम देने से पहले शाहपुर थाना का टॉप 10 अपराध कर्मी गिरफ्तार किया गया है। उसे अवैध हथियार और जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया गया है। पूर्व में इसके खिलाफ शाहपुर थाने में करीब आधा दर्जन कांड दर्ज है। बता दें कि जिसको गिरफ्तार किया गया है उसका नाम राम लखन राय है, जिसके पास से एक देसी कट्टा और 10 कारतूस बरामद हुए हैं। गोपालगंज में नगर परिषद मीरगंज के सफाई कर्मियों ने मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दिया है। सफाई कर्मियों की हड़ताल से शहर की सड़कों पर कूड़ा कचरा फैला हुआ है। वहीं कूड़ा का नियमित उठाव नहीं होने और पछुआ हवा चलने से व्यवसायों की दुकान गंदगी से भरी रही है। पूर्णिया सीट से नया अपडेट सामने आया है। पूर्व सांसद पप्पू सिंह इस बार पूर्णिया सीट से चुनाव नहीं लड़ेंगे। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद प्रेस वार्ता के जरिए दी है। उनका कहना है कि वह पूर्णिया की वर्तमान स्थिति से पीड़ा में है। उन्होंने नेतृत्व के इस निर्णय पर असंतोष भी जताया है। बिहार में 10 अप्रैल के बाद से लू चलने वाली है। इस दौरान लोगों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। सभी जिलों के तापमान में वृद्धि देखने को मिलेगी। बिहार में बागी विधायकों की सूची लंबी होती जा रही है। खबर है कि छेदी पासवान भी कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। बताया जा रहा है वह अपना टिकट कटने से नाराज चल रहे हैं। उनके कांग्रेस ज्वाइन करने की अटकलें तेज हो गई हैं। बीजेपी के वरिष्ठ नेता गिरिनाथ सिंह ने झारखंड के साथियों के साथ आरजेडी की सदस्यता ग्रहण की। एजाज ने बताया कि पार्टी की ओर से सदस्यता ग्रहण करने पर नेताओं ने गिरिनाथ सिंह को सदस्यता रसीद के साथ पार्टी का प्रतीक गमछा और लालू जी की जीवनी पर आधारित पुस्तक देकर सम्मानित किया। इस दौरान कई कार्यकर्ता और समर्थक शामिल रहे।
भागलपुर से आज एनडीए के उम्मीदवार अजय मंडल ने अपना पर्चा जिला निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय में दाखिल किया। नामांकन के बाद सैंडिस कंपाउंड मैदान में जनसभा आयोजित की गई। जनसभा में उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा, लोजपा रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान, बिहार सरकार के कई मंत्री शामिल हुए। एलजेपी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने कहा कि राष्ट्रहित के लिए जरूरी है मौजूदा प्रधानमंत्री को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाए। दुनिया के हर कोने में भारतीयों को सम्मान मिला है। दुनिया की पांचवी अर्थव्यवस्था हमारी है। अगले पांच सालों में तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने का संकल्प है। पटना में लुटेरों ने बड़ी लूट की घटना को अंजाम दिया। पेट्रोल पंप संचालक से चौंतीस लाख रुपए लूट कर बदमाश फरार हो गए। इस दौरान उन्होंने चार राउंड फायरिंग भी की। पुलिस मामले की जांच में जुटी है।
फिलहाल इस खास बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए महुआ खबर। नमस्कार।